बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Springfields School Masabtank से मैं उर्दू मौलिमा। तो बच्चों, गुजरा हुआ ज़माना का आज हम तहरीरी काम मुकम्मल करेंगे, दरसी किताब का तहरीरी काम। पेज नंबर 83, वीडियो को देखने से पहले पेज नंबर 83 निकाल लीजिए और इस एक ड्रामा जो यहाँ पर पेश किया गया है उसको पढ़ रही हूँ मैं, उसको समझने की कोशिश कीजिए। ज़ैल में दिए गए मुकालमे अदा करते हुए ड्रामा पेश कीजिए। एक बूढ़े का किरदार अदाकारी करिए। एक बूढ़ा और दुल्हन, दो चीज़ों के किरदार यहाँ पर मौजूद हैं। उनका जो कन्वर्जेशन बात करने का होता है वो चेहरे के तासुरात से। ड्रामा क्योंकि ड्राउ ड्राउ यू, यूनानी लफ्ज़ है जिसके माने नकाब पहनने के हैं, क्योंकि ड्रामे में इंसान अपनी असली ज़िंदगी से मुख्तलिफ़ होता है। जैसे अल्फाज किरदार में अल्फाज मौजूद होते हैं उसको देखकर अपने चेहरे के हाव भाव या फिर उतार चढ़ाव को पेश करना होता है। तो यहाँ पर ये ड्रामा है, देख लीजिए। अब क्या होगा, सारी ज़िंदगी मैंने तो यूं ही काट दी, बचपन खेल कूद में खोया, जवानी नींद भर सोया और अब ये बुढ़ापा। रोने की आवाज़, मौत मेरे सामने खड़ी है, खबर का गड़ा देखकर हैबत सी होती है, दोज़ख के अजाब याद आ रहे हैं। मैंने ज़िंदगी में कोई भलाई के काम नहीं किए, ना खुदा की इबादत ही की, अब तो मस्जिद की तरफ भी जा नहीं सकता। और सामने वो फिर रोता है। उसी वक्त एक दुल्हन सामने आ खड़ी होती है। एक लड़की मुखौटे पहनकर, मुखौटे पर दुल्हन लिख दिया जाता है, मतलब लड़की को दुल्हन का नकाब पहनाकर उसके चेहरे पर दुल्हन लिख दिया जाता है। मुखौटा मतलब नकाब। बूढ़ा, तुम कौन हो? दुल्हन, मैं हमेशा ज़िंदा रहने वाली नेकी हूँ। बूढ़ा, क्या तुम्हारी तस्खीर का भी कोई अमल है? दुल्हन, हाँ, निहायत आसान पर बहुत मुश्किल। कोई खुदा के फ़र्ज़ को अदा करे, इंसान की भलाई और इसकी बेहतरी में सही करे, मैं इस इसकी मैं मुस्खिर होती हूँ। दुनिया में कोई चीज़ हमेशा रहने वाली नहीं है, इंसान ही एक चीज़ है जो आखिर तक रहेगा। जो भलाई इंसान की बेहतरी के लिए की जाती है वही नस्ल दर नस्ल आखिर तक चली आती है। मादी चीज़ें भी चंद रोज़ में फ़ना हो जाती है, मगर इंसान की भलाई आखिर तक जारी रहती है। ये कहकर दुल्हन गायब हो जाती है। बूढ़ा, कहाँ हो तुम, किधर चली गई? मुझ पर रहम करो, मैं नेक नेक काम करना चाहता हूँ, मेरे पास आओ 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 आओ, काश मैं तुम्हें पा लेता। बूढ़ा इधर उधर देखता है, फिर सामने बैठे लोगों से मुखातिब होकर कहता है, मतलब सामाइन से, जो सामने होते हैं सामाइन या फिर नाज़रीन। <clears throat> समाअत करना सामाइन, नज़ारा करना नाज़रीन। मैंने तुम्हें अपना सारा कीमती वक्त खो दिया। ऐ मेरे वतन के नौजवानों, ख्वाब गफलत से जागो, अपनी कौम की भलाई के काम करो, वरना तुम भी मेरी तरह पछताओगे। पर्दा गिरता है। यानी यहाँ पर ये ड्रामा आपको दो लड़ एक लड़का और एक लड़की, यानी कोई बूढ़ा बनना है कोई दुल्हन बनना है, तो यही अल्फाज जो यहाँ पर सबक में दिए गए हैं वो मौजूद हैं, उसको पढ़ना है, समझना है। उसके बाद हिस्से वाला बे आपका तख्लीकी इजहार।
अपने दोस्त के नाम ख़त लिखिए जिसमें गया वक्त फिर हाथ आता नहीं। इस पछतावे पर क्या होता जब चिड़िया चुग गई खेत, ऐसे ही चंद मुहावरों का इस्तेमाल किया गया हो, इस्तेमाल करते हुए एक लेटर लिखना है। इस बात को यहाँ पर बताया गया है। इसके बाद बिट नंबर बे आपका आता है, ज़ैल में दिए गए जुमले पढ़िए और बताइए कि बूढ़ी की ये बातें किस ज़माने को ज़ाहिर करती हैं। मैं आपको ये पीडीएफ भेज दूँगी। सारा घर माँ बाप भाई बहन इसको प्यार करते थे। पढ़ने के लिए छुट्टी के साथ जल्द आने की खुशी में किताबें बगल में लिए मकतब चला जाता था। कौन सा ज़माना था ये? बचपन का ज़माना था। वो बदी के बजाय नेकी की तरफ ज़्यादा मायल था। सेकेंड वन, वो बदी के बजाय नेकी की तरफ ज़्यादा मायल था, अधेड़पन का ज़माना। थर्ड वन, माँ बाप जो बातें करते थे नेकी और खुदा परस्ती की बातें करते थे, ये कहता और अभी वक्त है, जवानी का ज़माना। फोर्थ वन, नेक काम की जो किए थे सवाब के लालच और गोया खुदा को रिश्वत देने की गर्ज़ किए थे, ये भी जवानी का ज़माना। Next page, <clears throat> page number eighty two, यहाँ पर दिया गया है, दिए गए ख़तकशीदा अल्फाज के माने जुमलों की मदद से अख्ज़ किए गए कीजिए और कौसैन में लिखिए। आसमान पर घटा छाई हुई है, घटा के माने हैं बादल। हमारे अच्छे आमाल ही हमें जन्नत में ले जाएंगे, आमाल हमारे काम। थर्ड वन, नेक इंसान खुदा परस्ती में अपनी ज़िंदगी गुजार देते हैं, खुदा परस्ती अल्लाह की इबादत। फोर्थ वन, ज़िंदा दिल इंसान मुसीबत में हमेशा अपने दिल को संवारे रखते हैं, दिल को संवारे मतलब दिल थामे। हिस्से बे दिए गए मुहावरों का इस्तेमाल करते हुए इबारत मुकम्मल कीजिए। यहाँ पर मुहावरे दिए गए हैं चंद, जैसे कमर कसना, हाथ पर हाथ धरे बैठना, तारे गिनना, नाक काटना, हल्लक में कांटे पड़ना, खाक में मिलना, आँख लगना, हाथों के तोते उड़ना, कलीजा ठंडा होना। उसी से रिलेटेड यहाँ पर इबारत दी गई है और वह इबारत जो फिलिंग the blanks है उसमें मुकम्मल करके मुहावरे लिखने हैं। जैसे बड़ी सख्त धूप थी, चलते चलते असलम थक गया, इसने उधर उधर देखा कि दूर दूर तक कोई दुकान नहीं थी, प्यास से हलक में कांटे पड़ रहे थे। इसने खुश्क होठों पर ज़बान फेरी और एक घने पेड़ के साये में बैठ गया। फिर वो ऊँघने लगा। कुछ ही देर में इसकी आंख लग गई। वो जागा तो दिन ढल चुका था। इसके तो हाथों के तोते उड़ गए। शाम तक अपनी मंजिल पर पहुंचने की इसकी आरज़ू खाक में मिल गई। अब देखते ही देखते रात हो जाएगी। लगता है मैं रात भर यहीं बैठे बैठे तारे गिनने पड़ेंगे। इसने हसरत से सोचा, मगर इसने हिम्मत से काम लिया और रात तक अपनी मंजिल पर पहुंचने के लिए कमर कस ली। तो बच्चों, ये आपको रीडर वर्क में पीडीएफ के ज़रिए भेज दूंगी। बराए मेहरबानी आज ही के आज ही मुकम्मल करके मुअल्लिमा के पर्सनल नंबर पर फॉरवर्ड कर दीजिए। जज़ाकल्लाह खैर।